दोस्तों, इस वीडियो में बताऊंगा कि आप hi translate app का कैसे यूज कर सकते हैं। अगर आप इसकी सहायता ले लेते हैं तो आप इंग्लिश वाली लैंग्वेज को hindi में, hindi वाली लैंग्वेज को इंग्लिश में आसानी से ट्रांसलेट कर सकते हैं और इसे आप कहीं पर भी पेस्ट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, जहां पर भी पेस्ट करना हो पेस्ट कर सकते हैं। ऑडियो भी सुन सकते हैं। अगर आपका दूसरा लैंग्वेज है, दूसरी भाषा है, तो दूसरे लैंग्वेज में भी आसानी से आप ट्रांसलेट कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई इमेज है, कोई फोटोज है, उसका चाहते हैं ट्रांसलेट करना, उसका भी आप ट्रांसलेट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं hi translate app की ए टू जेड सेटिंग से लेकर के फीचर के बारे में डिटेल में बताने वाला हूँ। अगर आप भी hi translate app का यूज करना चाहते हैं तो फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। उस एप्लीकेशन का नाम है hi translate app. आपको प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल कर लेने के बाद आपको ओपन पे क्लिक कर लेना है। ओपन पे क्लिक कर लेने के बाद आपके सामने इस तरीके से दिखाई देगा। आपको एक चीज़ और अपने इंटरनेट को ज़रूर ऑन कर लेना है। उसका इतना कर लेने के बाद आपको यहाँ पे नीचे दिखाई दे रहा है ग्रांट परमिशन, पहले ग्रांट परमिशन पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आपको इस तरीके से आ जाएगी, जो फिंगर दिखाई दे रहा है उंगली का, आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा डिस्प्ले ओवर अदर ऐप्स का। इस तरीके से हो जाएगा तो उस एप्लीकेशन खोज लेने के बाद टिक कर लीजिए, allow display over other apps, यहाँ पे अलाउ कर लीजिए। उसके बाद यहाँ से सिंपल सा बैक हो जाइए। बैक हो जाने के बाद फिर आपके सामने इस तरीके दिखाएगा अलाउ, अलाउ कर लीजिए, एक्सेप्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ फिर फिंगर दिखाई दे रहा है, आपको यहाँ पे क्लिक कर लीजिए, डाउनलोडेड ऐप्स पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद हाई ट्रांसलेट जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिए। उसके ऊपर जो दिखाई दे रहा है यूज hi translate app, यहाँ पे क्लिक करके अनेबल कर लीजिए। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से दिखाई देगा I am aware of the possible risk नीचे दिखाई दे रहा है, आपको यहाँ पे चेक मार्क कर देना है, टिक कर देना है। टिक कर देने के बाद आपको ओके पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद यहाँ से बैक हो जाइए, यहाँ से बैक हो जाइए। उसके बाद आपको इस तरीके से दिखाई देगा, आप देख सकते हैं ट्यूटोरियल दिखाई दे रहा है। आपको यहाँ पे नीचे जो दिखाई दे रहा है लेट्स गो, लेट्स गो पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आपको दिखाई दे रहा है अलाउ, अलाउ पे क्लिक कर लीजिए। अलाउ पे क्लिक कर लेने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई दे गॉट इट, गॉट इट पे क्लिक कर लीजिए। आपको यहाँ पे तीन मोड मिल जाते हैं ट्रांसलेट करने के लिए। एक मिल जाता है सिंपल मोड, एक मिल जाता है जनरल मोड और एक मिल जाता है आपको स्पीच मोड। जिस मोड में आपको ट्रांसलेट करना हो कर सकते हैं, या आप मैं सिंपल मोड ही रखता हूँ। आपको ऊपर दिखाई दे रहा होगा hindi to english दिखाई दे रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि hindi वाले को अंग्रेजी में ट्रांसलेट करना। अगर आप इंग्लिश वाले को hindi में ट्रांसलेट करना चाहते हैं तो बीच में जो दो एरो दिखाई दे रहा है इसी पे क्लिक कर लीजिए, आपका english to hindi हो गया।
अब आपका क्या होगा, इंग्लिश वाले को hindi me translate करना। अगर आप hindi वाले को अंग्रेजी में चाहते हैं तो आप फिर बीच में एरो पे क्लिक कर लीजिए, आपका hindi टू english हो गया। अगर आप english to hindi चाहते हैं फिर आप बीच में क्लिक कर लीजिए। इस तरीके से आप इसका यूज कर सकते हैं। आप यहाँ पे जो चाहते हैं कि अगर मान लीजिए आपका दूसरा लैंग्वेज है, english hindi नहीं है दूसरा है, तो आप यहाँ पे अगर यहाँ पे इंग्लिश पे क्लिक करके यहाँ पर भी लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। जो भी लैंग्वेज होगा, मराठी, तेलुगु जो भी होगा, अरबी, इस तरीके से कर लीजिए। अगर आप hindi पे चेंज करना चाहें hindi पर भी इस तरीके से चेंज कर लीजिए। इस तरीके से आप यहाँ पे दूसरा लैंग्वेज में चेंज करके यूज कर सकते हैं ट्रांसलेट करने के लिए। अगर आपको ये बंद करना है एप्लीकेशन को, आपको यहाँ पे सिंपल सा क्लिक कर देंगे, बीच में जो आई दिख रहा है तो आपको ये बंद हो जाएगा। अगर आपको चालू करना है तो यहीं से आप चालू भी कर सकते हैं। इस तरीके से रहेगा। अब आपको इसको यूज कैसे करना है, यूज करने के लिए आपको यहाँ से बैक हो जाना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है, आपको hindi दिखाई, इंग्लिश दिखाई दे रहा है। सबसे जरूरी चीज है जो आपको यहाँ पे देख रहे हैं ब्लू ब्लू दिखाई दे रहा है, आपको जिस पर ये ब्लू होगा वही वाला का उस दूसरे में ट्रांसफर करेगा। अगर hindi के में ब्लू है तो मतलब समझ जाइए कि hindi वाले को अंग्रेजी में ट्रांसफर करेगा। अगर आप इंग्लिश पे ब्लू करेंगे तो इंग्लिश वाले को hindi me translate करेगा। मैं चाहता हूं कि इंग्लिश वाले को hindi me translate करे, इसके लिए मैं इंग्लिश के यहाँ पे ब्लू रख देता हूँ। ठीक है, रख देने के बाद आपको यहाँ सिंपल सा बैक हो जाना है, यहाँ से बैक हो जाना है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक हो जाता हूँ, होम स्क्रीन पर मैं आ जाता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे देखेंगे लेफ्ट में देखेंगे कॉर्नर में आपको यहाँ पे तीर नुमा एक दिखाई दे रहा है, जो यहाँ पे देख सकते हैं। आपको इसी को क्या करना है, अपने फिंगर से, उंगली से इसे खींचना है। इस तरीके से खींचेंगे तो आपको इस तरीके से दिखेगा, एक टूल दिखेगा। इसको जहां पे ले जाएंगे वहां पे इंग्लिश वाले को hindi me कन्वर्ट कर देगा। देख सकते हैं, जैसे मैं यहाँ प्ले स्टोर में लाता हूँ, यहाँ देख सकते हैं। वैसे मैं व्हाट्सअप पे क्लिक कर लेता हूँ। व्हाट्सअप पे क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे हेलो पे यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। अब इसे मैं इसको खींच लेता हूँ। खींच लेने के बाद लाइए, यहाँ आप देख सकते हैं hindi में कर दिया, यहाँ आप देख सकते हैं hindi में, यहाँ आप देख सकते हैं hindi में, यहाँ आप देख सकते हैं hindi में। आपको मतलब इस तरीके से आपको खींचना है, बस हो गया। खींच के लाएंगे आपको hindi me translate हो जाएगा। अब आपको एक चीज और बता देता हूँ आपको, यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है एरो, आपको इस यहाँ पे देखिए एरो दिखाई दे रहा है, आपको इसे करना क्या है, यहाँ पे क्लिक कर लीजिए। इस तरीके से करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अगर आप कैमरा पे क्लिक करेंगे तो आप कैमरा के थ्रू कर सकते हैं या फिर गैलरी के थ्रू जा करके गैलरी फोटो वगैरह होगा उसके थ्रू कर लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्क्रीन पे जो भी है उसका hindi me translate हो जाए तो आपको यहाँ पेज पे क्लिक कर लीजिए। पेज पे क्लिक कर लेने के बाद अभी देखेंगे तो आपका जो है पूरा का पूरा hindi me translate हो जाएगा। यहाँ देख सकते हैं, थोड़ी देर वेट कर लीजिए, देख सकते हैं आपको पूरा पूरा hindi me translate हो चुका है, देख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ फिर जैसे मान लीजिए क्लिक कर लेते हैं, आपको यहाँ पर setting में अगर जाना चाहे तो आप setting में यहाँ से जा सकते हैं। अगर आप इसे मूव कराना चाहते हैं, जो आप यहाँ पे खींच रहे हैं इसे मूव करके कहीं और रखना चाहिए, जैसे मूव पे क्लिक कर देंगे, आप जहां रखना वहां सुविधा अनुसार रख लीजिए। जैसे मैं यहाँ पे रख देता हूँ, अभी देखेंगे तो आपको इस तरीके जो टी है ये हट करके आपका एरो आ जाए कॉर्नर पे। आपका देखेंगे अभी यहाँ देख सकते हैं एरो आ गया। अब आपको यहाँ से अपने उंगली से जो है खींचेंगे, खींच करके जहां पे लाएंगे वो आपको ट्रांसलेट कर देगा। देख सकते हैं इस तरीके से आप जो इसका यूज जो है कर सकते हैं।